तो वन सेकंड में फिर से आ गया एक न्यू वीडियो लेकर और इस वीडियो में मैं बात करूंगा Deadpool and Wolverine movie के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करती है। तो रिसेंटली मैंने बात किया था कि हल्क अपीयर होगा या फिर नहीं होगा Deadpool3 मूवी में। तो अभी भी एक रूमर निकल के आया है और उस रूमर के according Deadpool and Wolverine movie में हमें ये बताया जाएगा कि Deadpool multiverse में ट्रैवल करता है वुल्वरिन के एक वेरिएंट को ढूंढने के लिए, ताकि वो वाला वेरिएंट उसे हेल्प कर सके। और इसी जर्नी के दौरान Deadpool ढूंढ लेता है वुल्वरिन के एक वेरिएंट को जो कि लड़ने वाला होता है हल्क से, बट उतने में ही हल्क फेंक देता है Deadpool को एक portal में। तो बस हल्क का सीन सिर्फ इतना ही होगा Deadpool and Wolverine movie में। जैसे कि लोग कह रहे थे कि हल्क हमें दिखाई देगा Deadpool3 मूवी में, और ये सीन हमें मूवी के स्टार्ट में नज़र आएगा जब Deadpool ढूंढेगा वुल्वरिन के वेरिएंट को और बाद में वो ह्यू जैकमैन से मिलेगा, यानी कि वो चूज़ करेगा कि यही वेरिएंट उसे चाहिए। तो बस इतना ही सीन है। और अब बात करूँ दूसरी चीज़ के बारे में, तो अभी अभी यानी कि आज 30 मिनट की फुटेज बताई गई है Deadpool and Wolverine movie की Shanghai में। तो उसका कुछ डिस्क्रिप्शन निकल के आएगा या फिर मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगा तो मैं आप लोगों तक पहुंचा दूंगा कि वहाँ पे क्या दिखाया गया, हमें क्या देखने मिल सकता है, जो भी कुछ रूमर वगैरह इन्फॉर्मेशन होगा मैं लेके आप लोगों तक आ जाऊँगा। इसी के साथ आगे भी और फ़ैन इवेंट्स होने वाले जहाँ पर 30 मिनट की फुटेज, 15 मिनट की फुटेज, कहीं कहीं पे 40 मिनट की फुटेज बताई जाएगी। तो हमें लीक्स मिलना शुरू हो जाएंगे। तो आज से रेडी हो जाओ मेरे हिसाब से, तो मैं लेके आ जाऊँगा जितना कुछ मुझे मिलेगा। तो I hope कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को लाइक करो और कोई न्यू बंदा है बंदी वो चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करो। तो मैं मिलता हूँ वैसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन चैनल को शेयर करो।